निता मौझूद हैं, घर पर अंसारी के फैमली के अन्य रिष्टेदार भी मौझूद हैं, सपा के गाजीपूर से प्रत्याशी मुक्तार के भाई भी घर पर मौझूद हैं, अफसाल अंसारी और सपा विधायक मौझूद हैं, मुक्तार के भतीजे मन्नू अंसारी भी घर पर मौजूद हैं सीधी तस्वीरे आपने देखी मुक्तार के घर जहां पर पहुच रही लिए श्यादव परिवार वालों से मुलाकात की मुक्तार अंसारी की मौत हो चुके लेकिन सूबे में चुनाव नजदीक है और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल जो है मुस्लिम वोर्ट बैंक किधर जाएगा उसको लेकर लगतार इस वोर्ट बैंक की नबस पर सभी जो राजनेतिक दल हैं वहाथ रखने की कोशिश कर रहे हैं आपने देखा होगा कि इससे पहले भी तमाम जो चुनावी दौरे हैं वो जहां राजनेता कर रहे हैं वहीं दूसरे दल के जो लोग हैं वो यहां पर पहुचे से पहले वैसी पहुचे खुद सपाक नेता धर्माई धर्मेंद्र यादफ पहुचे और आज अखिलेश पहुचे हैं लगभग 45 मिनट का वक्त वहां पर बिताएंगे और क्या जानकारी है जी बिल्कुर आपको बताते हैं और उसके बाद अखिलेश यादो हो एलिक्रेट प्राइंगे जहां उनका हेलिक्राप्टर कुद्रा था यहां पर जिल्किया से बात करेंगे उसके बाद यहां से रवाना होंगे वाराज़्टी के लिए आवास पे अप्याल अंसारी जो कि मुक्तार अंसारी के बड़े भाई हैं और समाजवादी पासी से गाजी को से प्रप्यासी थी हैं वो मौझूद है चलिए बहुत धन्यबाद आपका जानकारी देने के लिए राइबरेली में अमरपाल मौरे ने अखिलेश यादफ पर हमला बोला राजसभास सांसत और बीजेपी के संगठन महासचिव हैं अमरपाल मुक्तार को श्रधांजली देने के लिए आज जो